हुआ है जाइज हैं साम बैक विद दनीव वीडियो वेलकम तो माई चैनल बल्जेपायर तो आज हम डिस्कूस करने वाले दोस्टाप्स के बारे में बट्रस से पहले डिस्क्लेमर है कि यह कुछ बाइसल की रेक्मेंटेशन नहीं है अगर आपको इंवेस्टमेंट करते हैं तो खुद की रिसर्च जरूर कीजिए या फिर अपने फिनेशल अडवाजर से चैनल जरूर कीजिए तो लेट्स स्टाट दे वीडियो गाइस अपना पहला स्टाउक है संटेक रियालिटी और इसको डिस्कूस करने का एक मेजर रीज है और इसका लाइफ काइम हाई जो था वो अराउंड फाइफ थरी था उसको ब्रेक करके इसने फाइफ सेवन्टी के आसपास क्लोजिंग दी है तो यही मेजर रीजन है इसको डिस्कूस करने का अब हम चलते हैं डेली चैट में तो आज इसने बारा परसंट की मूव दी है और 58-59 रुपीज की मूव आई यह तो अब हमें क्या करना है तो गाइस कल दो चीज़ों हो सकती है नमबर एक जिसकी ज़्यादा प्राबैबिलिटी है वो है कि कल इसमें थोड़ी कांसॉलिडेशन हो सकती है और BDST वाले शार्ट ट्रं ट्रेडिंग वाले वो अपना प्र दूसरी प्राबैबिल्टी जो की सिरफ 20% की है कि यह जहां पर भी खुलेगा वहां से उपर ही जाएगा तो 80% प्राबैबिल्टी है इसमें प्राफिट बुकिंग चलेगी चलेगी पुरानी प्राफिशन से लोग प्राफिट बुक करेंगे एक्जिट होंगे और नई हाई हुआ तो आप समझ चाहिए कि इसमें आज पूरा दिन प्राफिट बुकिंग चलेगी तो जितना नीचे आपको मिले आपने उतना नीचे उठाना है 569 का CMP यह दिखा रहा है 533 का वो लेवल है जिसको इसने ब्रेक किया है lifetime हाई तो हमें 570 से 540 तक 570 से 540 तक हमें इसे accumulate करना है अगर यह कल को प्राफिट बुकिंग चलती है इसमें तो ठीक है और अगर यह कल को उपर ही जाता है तो आपने common sense लगानी है अपनी और देखना है buyer seller क्या है market condition कैसी है और दूसरा इसके high lows क्या है तो उसको देखने के बाद 10-15 मिनट की wait करने के बाद जब प्राइस सेटल हो जाते है क्योंकि पहले बंदरा मिनट में एक दम से एक spike आती है stock में और कई लोग तो intraday में उसी में फस जाते हैं जैसे let's suppose एक stock कल 99 रुपीज पर बंद हुआ ठीक है 10% move के साथ next day वो खुला 102 पे खुला और 102 पे खुलते ही एक spike आई उसमें और वो 106 तक गया ठीक है लोगों ने लोग देखते हैं कि 102, 103, 104 प्राइस ऐसे चलता है पहले 5-7 मिनट में कि लगता है कि आज ये 105 वाला stock ये 180 लगा देगा आज तो उसमें लोग trap हो जाते हैं ठीक है और high पे ले ले लेते हैं उसके बाद उसमें consolidation आने लगती है profit booking जो की आनी तया है because BTST वाले लोग बैठे हैं ठीक है वो BTST वाले छोटी quantity नहीं लेके जाते हैं ठीक है और मुझे नहीं पता आपको market का कितमा पता है पर जो BTST करते हैं वो कोई 20-50-100 share हों से नहीं करते हैं ठीक है उनकी quantity बड़ी होती है और हम retailers जो positional traders हैं या long term investors हैं उनकी quantity से कहीं बड़ी होती है क्योंकि उनको सरफ एक ही रात रखना होता है तो आज भी कुछ ऐसे broker हैं जो margin देते हैं तीन दिन तक का margin होता है ठीक है आप तीन दिन तक उस पैसे को use कर सकते हैं जो broker आपको margin available करवाता है तो btsd में लोग बड़ी quantity उठाते हैं कि हम एक ही रात में या next day सुबह हमें बस profit book करना निकल जाना है stock का price जो भी हो तो जो वो spike आती है न उस spike का सभी btsd वाले फाइदा लेते हैं इसी लिए उस spike एक spike आने के बाद stock mostly वो नीचे आने लगता है क्योंकि उसमें selling बहुत जाला पढ़ती है तो इस चीज़ का आपको धियान रखना है ठीक है stop loss हमने इसका रखना है 510 का तो 570 से 540 तक हम इसे accumulate करेंगे ठीक है और इसके लिए टार्गेट हम रखेंगे गाइस पहला टार्गेट इसका होगा 650 का जो कि आपको एक week में देखने को मिल सकता है और जो इसका next target होगा वो medium term target होगा वो एक मीना बी लगा सकता है वो 700 के उपर का target होगा अगरा तो आप मेडियम टर्म इन्वेस्टर्स हैं मिहना दो मिहने स्टॉप को रख सकते हैं तो आप इसे accumulate कीजिए और आपको यह 700 बहुत जल्दी दिखेगा बट अगर आप शॉट ट्रम ट्रेडर्टर्स हैं लाइक वीक और सो तो गाइस फिर 580 से 540 तक accumulate कीजिए 650 का target आपको कंपनी का ना में इंट्रसॉफ्ट और बेसिकली यह एक e-commerce कंपनी है अग शायद आपने गूगल पर कभी किसी को अगर electronic greeting भेजा हो तो आप देखेंगे वो greeting होता है 123 greeting.com मुझे नहीं पता आप मेंसे कितने लोगों ने यूज किया है बट मैंने काफी साल पहले जब मैं फारण में था तो मैं काफी यूज करता था अपने friends and relatives को greeting भेजने के लिए तो वो greeting यूज किये जाते थे तो वो direct आपकी email में लिंक आ जाता है उससे आप open करते हैं उस पे बेसिकली यह e-commerce पे काफी तरह के product sell करती है यह brands और customer के बीच का एक bridge है तो हम इसे e-commerce company कहेंगे तो guys यह देखिए इसने भी अपना एक swing high break किया है और अब हम चलते हैं इसके long-term chart पे जिससे कि आपको story clear हो जाएगी तो यह रहां guys long-term chart तो आप यहां देखिए यह 224 एक resistance था major जहां से stock में selling आई थी वहाँ से नीचे गिया तो यह 20 रुपे तक आ गया था ठीक है तो इसने वो level को break किया है जो की level बनता है around 226 का 226 को break किया है तो guys आपको इसको CMP पर भाए करना है और इसका जो पहला target रहेगा वो रहेगा 275 का और दूसरा target जो रहेगा वो रहेगा 325 का 275 and 325 दो targets है एक short term target है एक medium target है और इसका जो हमने stop loss लेना है guys let's get back to the daily chart तो इसका आपका जो stop loss रहेगा guys वो stop loss आपका ये बला रहेगा 210 का तो 210 के stop loss के साथ आपको ये CMP पर position मरानी है वैसे इसमें शायद अपर circuit था आज let me check यहां लगता तो ऐसी है इसमें circuit लगाता है तो anyway आपको maybe एक दोर पर उपर मिल जाएगा क्योंकि अगर circuit भी लगता तो ये एक दोर पर उपर इखुलता है तो आपको इसको यही अराउंड 235 से 240 के बीच में position मरानी है 210 का stop loss and 275 का short term target 325 का medium term target रहेगा और बाकी हम डिसकस करते हैं जो कल स्टॉक दिये थे उनकी performance कैसी रही तो पहला तो था Rolex train तो यह कल यहां पे close हुआ था 1282 पे और आज यह उपन हुआ कुछ 1344 पे उसके बाद यह नीचे आया 1314 तक 1314 तक तो मेभी आपको यहां entry मिल गई हूँ और इसने high बनाया 1365 का तो अराउंड यह आज भी 5% की move इसने दी हैं तो मेभी आपने अगर entry ली होगी तो आपको इसमें intraday में ही अच्छा खासा profit मिल गया होगा और अगर आप position hold कर रहे हैं तो hold कीजिए और जैसी यह नीचे आई इसे accumulate कीजिए और बाकी हां मैं इसमें position नहीं बना पाया क्योंकि यह जहां पे खुला था वहां मुझे फिर इतना नहीं लगा कि इसमें अभी कोई buying करनी चाहिए ठीक है बट जिन्होंने की होगी उनको वो profit में ही होग इसका लोग बना वहीं पर है अरूंड फंद्रा सो निस के असपास पंद्रा सो बीस पर बुलाता है यह तंद्रा सो बीस पर देखा था मैं उसे तो इस पंद्रा सो बीस से इसने क्या हाई मुना है 1693 तो 1626 पर तो यह इसकी closing दिखा रहा है 7.5% उपर बड़ी यह देखिए 1693 का हाई और आपको और approximately 1500 पॉइंट मिला है आज इसमें जो की एक बहुत अच्छी मूव आपको इंट्राडे में ही 10% के क्रीब यह यह 10% exactly 10% की मूव आपको इंट्राडे में मेरी तो आप फिर position क्यों hold करेंगे जब आपने 10% इंट्राडे में ले लिया तो हम swing trade करते ही 5 5-10% के लिए जब वह आपको इंट्राडे में मिल गया तो आप क्यों फिर इसे hold करेंगे आपने profit book कर लिया होगा according to my exemption perception भागी हां मैंने भी इसमें काम किया था और मैंने भी इसमें इंट्राडे में ही profit book कर लिया जब इतनी एक पड़ी मूग मिली तो मुझे लगा कि मुझे profit book कर लेना चाहिए ठीलिया and guys अहाँ एक चीज़ और मुझे कुछ लोगों के message आये थे कि मैं आपको यहाँ पे week में at least एक या तो कोई penny stock जो एक आपके पैसे को मैं देगा आपको 30-40% की move दे सके या फिर कोई long term stock मैं यहाँ पे discuss किया कर हूँ ताकि जो आप hold कर सके अपने portfolio में और आपको 40-50% की move एक डिड़ महीने में मिल जाएं जो अगर आप ऐसा कोई stock चाहते हैं तो मुझे comment section में आप सब का response चाहिए तो फिर मैं उस पे research करके मैं week में एक stock आप लोगों के साथ discuss किया करूँगा जो कि आपको 30-40% की move महीने डेड़ महीने में दे जाया करेगा और मैं यह अब भी करता हूं अपने group में डालता हूं ठीक हैं उन लोगों के पैसे double होते हैं एक-एक महीने में लोगों के पैसे double हो चुके हैं और एक stock नह maximum आपको यहां free में आपके साथ discuss कर सकता हूं बढ़ उसके लिए मुझे comment section में आपका response चाहिए and if you if I get the response then we'll start those videos too thank you for watching guys and bye for now